हेलो दोस्तों, welcome to C for career, your ultimate stock market motivation. आज हम करने वाले हैं Nifty 50 और Bank Nifty का टेक्निकल एनालिसिस और जानेंगे कि मंडे क्या हो सकता है इसमें। अगर आप पहली बार मुझसे जुड़ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, instagram page पर फॉलो कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक दी हुई है। चलिए शुरू करते हैं एनालिसिस।
चलिए स्टार्ट करते हैं एनालिसिस। देखिए दोस्तों, आप Nifty को एनालाइज करें या Bank Nifty को एनालाइज करें, आपको इन दोनों को कभी भी आइसोलेशन में इनका एनालिसिस नहीं करना है, इनको साथ में पैरेलली एक दूसरे को रख के इनको एनालाइज करना है, क्योंकि हमें अगर ट्रेंड पकड़ना है तो हमें इन दोनों को साथ में एनालाइज करना पड़ेगा। क्योंकि अगर Bank Nifty और Nifty 50 दोनों एक साथ ऊपर जा रहे हैं, मतलब दोनों एक साथ अप ट्रेंड में है तो ट्रेंड पक्के से है, और दोनों अगर साइडवेज हो जाते हैं साथ में तो ट्रेंड साइडवेज हो जाएगा, और अगर दोनों डाउन ट्रेंड में साथ में आ जाएंगे तो समझ लो डाउन ट्रेंड पक्का है। लेकिन अगर एक ऊपर जा रहा है एक नीचे जा रहा है तो ट्रेंड पक्का नहीं है। ऐसे में हम ट्रेडिंग अवॉइड कर सकते हैं। हम ट्रेडिंग तभी करेंगे जब दोनों एक ही डायरेक्शन मूव करें। ये चीज बात आप आज के बाद नोट कर लीजिए, दोनों को साथ में एनालाइज करेंगे, आइसोलेशन में नहीं करेंगे, ठीक है, ओके। अब दोनों को पैरेलली कैसे लाया जाए, कई लोगों को नहीं पता होगा कि चार्ट में दोनों को पैरेलली कैसे लाया जाए, तो मैं सिखा देता हूं। देखिए, investing डॉट कॉम एक वेबसाइट है, बहुत ही आसान वेबसाइट है, सारी जानकारी इसमें आपको मिल जाएगी, फ्री है। इसमें सबसे पहले अपने जीमेल से इसमें लॉगिन कर लीजिए, ठीक है। जब आप लॉगिन कर लेंगे तो उसके बाद मैं फ्रेशली बता देता हूं कि कैसे लॉगिन ओपन करना है। देखिए, आप यहां पर जाएंगे investing डॉट कॉम में, चार्ट स्टॉक चार्ट्स में जाएंगे, आप यहाँ पर देखेंगे किस तरह का पेज खुलेगा। देखिए, इस तरह का पेज खुल जाएगा, ठीक है। ये सिर्फ चार्ट्स के लिए है, investing डॉट कॉम पर देखने के लिए। आप ट्रेडिंग व्यू पे भी जा सकते हैं, लेकिन ट्रेडिंग व्यू में मल्टीपल चार्ट का ऑप्शन फ्री वाले वर्जन में नहीं मिलेगा, वहाँ पर आपको पैसे पे करने पड़ेंगे, तो मैं नहीं चाहता आप कोई पैसे खर्च करें। आप फ्री में सीखें और बिना किसी पैसे को खर्च किए, ठीक है। देखिए, इस तरह से चार्ट खुल जाएगा। बहुत छोटी विंडो ओपन होगी तो एक्सपेंडर का बार होता है, यहाँ पर क्लिक करेंगे तो बड़ा हो जाएगा, ठीक है। लाइन चार्ट में खुलता है तो उसको आप कैंडल स्टिक में कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपको जाना है लेआउट पर। यहाँ पर लेआउट में सिलेक्ट करेंगे तो बहुत सारे लेआउट हो जाएंगे। आप मैक्सिमम आठ चार्ट एक साथ खोल सकते हैं, तो हमें आठ नहीं, अभी सिर्फ Nifty और Bank Nifty को एनालाइज कर रहे हैं, तो हम दो चार्ट खोलेंगे। यहाँ पर देखिए, पैरेलली दो आ गए। अब देखिए, यहाँ पर आपको पहले जिस चार्ट को एनालाइज करना है वो है हमारा Nifty 50, ठीक है। क्योंकि ये इंडाइसेस है, यहाँ पर देखिए नीचे क्या आता है, ऑल इंडाइसेस स्टॉक, तो ये इंडाइसेस है तो इंडाइसेस पे क्लिक करेंगे, ठीक है। Nifty 50 यहाँ पर हम टाइप करेंगे Nifty, और यहाँ पर देखेंगे Nifty 50 आ गया, क्लिक कर देंगे। ये देखिए Nifty 50 का चार्ट ओपन हो गया, ठीक है। दूसरे पेज पर यहाँ पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर अब हमें Bank Nifty चाहिए तो Bank Nifty हम यहाँ पर टाइप कर देंगे, क्योंकि ये भी इंडाइसेस है तो Bank Nifty यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है।
ये देखिए Bank Nifty खुल गया। अब दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट बात दोस्तों, हमें टाइम फ्रेम दोनों का सेम रखना है। ये नहीं कि एक को डे पे कर रहे हैं दूसरे को वीक पर कर रहे हैं, ठीक है। तो अभी हम सिर्फ डेली एनालिसिस करेंगे तो डे चार्ट पर रखेंगे। देखिए डे पर क्लिक किया, ये डे पर है, इसको यहाँ पर क्लिक करा डे पर, अब दोनों डे पर हो गए, ठीक है। और दूसरी खास बात टाइम जोन दोस्तों, टाइम जोन का लोग बड़ा गड़बड़ करते हैं, चूंकि अमेरिकन वेबसाइट है तो आपको यहाँ न्यूयॉर्क का टाइम दिखाएगा। देखिए यूटीसी टाइम जोन, तो न्यूयॉर्क के टाइम पे अगर आप करेंगे एनालिसिस तो गड़बड़ हो जाएगा। आपको करना है अपने इंडिया के टाइम पर कोलकाता वाले पर, यूटीसी प्लस फाइव थर्टी, यहाँ कोलकाता पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपका टाइम जोन आ जाएगा। यहाँ पर भी देखिए न्यूयॉर्क दिखा रहा है, तो यहाँ पर आपको कहाँ जाना है, कोलकाता। आप चले गए, दोनों कोलकाता वाले हो गए। देखिए यहाँ पर भी कोलकाता आ गया है, मतलब आप दोनों एक साथ मूव करेंगे। अब देखिए बहुत आसान तरीका है एनालाइज, टेक्निकल एनालिसिस करने का, आज आप सीख जाएंगे तो आगे से बहुत आसान हो जाएगा, ठीक है। बने रहिएगा अंत तक, ठीक है, बीच में छोड़कर जाएंगे तो फिर गड़बड़ हो जाएगा आपका, ठीक है। देखिए अब यहाँ पर जो भी कर्सर मूव होगा, देखिए यहाँ पर मूव करेंगे आप तो सेम वहां पर भी मूव होगा। अगर आप देखें जैसे ये है 23 जून की कैंडल, तो आप देखिए 23 जून की ऑटोमेटिक Bank Nifty पे भी आ गई है, है ना। तो आप एक जगह कर्सर रखेंगे तो दूसरी जगह ऑटोमेटिक हो जाएगा। तो मतलब पैरेलल एनालिसिस बहुत ईजी है इसमें, ठीक है, दो स्टॉक का, ठीक है, या दो इंडाइसेस का। तो अभी आज हम कर रहे हैं Nifty 50 का एनालिसिस, ठीक है। तो ये बेसिक चीजें मैंने आपको बता दी कैसे करना है, टाइम जोन सेट करना है, टाइम फ्रेम एग्जैक्ट सा रखना है, ठीक है ना। अब देखिए दोस्तों, सबसे बड़ी बात कि Nifty हमें पता है कि अभी डाउन ट्रेंड में आ गया है, क्योंकि पिछले तीन सेशन में अगर आप देखेंगे तो ये नीचे गिरा है, ठीक है ना। ऑल टाइम हाई टच नहीं किया, उससे जस्ट 18,886 तक पहुंचा और उसके बाद नीचे गिरना शुरू हुआ है। Bank Nifty ने ऑल टाइम हाई टच किया था और उसके बाद ये भी नीचे गिरना शुरू हुआ है, ठीक है। लेकिन अब मंडे क्या होगा वो हम जानना चाहते हैं, ठीक है, एवरीबॉडी is curious. देखिए दोस्तों, सबसे आसान चीज आज मैं आपको बता रहा हूँ, बहुत आसान ट्रिक है। देखिए आप अगर इसमें एनालिसिस शुरू करते हैं तो बहुत सारी कैंडल हैं, बहुत ज़्यादा इसे बोलते हैं बहुत ज़्यादा नॉइजी चार्ट है कैंडल स्टिक। तो हमें अगर बहुत आसान तरीके से इसको एनालाइज करना है तो सबसे पहले इसको हम जाएंगे, इसको कन्वर्ट करेंगे लाइन में। हम दोनों चार्ट को किस में कन्वर्ट करेंगे, लाइन में। अब देखिए कितना इजी दिख रहा है आपको चार्ट। इसमें सारी जो भी नॉइस बोलते हैं ना, इसे बहुत ज़्यादा शोर मच रहा था, बहुत ज़्यादा चीज़ें, red green candle, wick, lower wick, upper wick सब था, सब मैंने साफ कर दिया। अब बचा है सिंपल एक लाइन चार्ट बिना कपड़ों के। आप देखिए अगर किसी बॉडी को एनालाइज करना है, इसके अंदर क्या चल रहा है, तो अब अगर आप एक्सरे करेंगे, फिर एमआरआई या सीटी स्कैन करेंगे तो एग्जैक्ट पता चल जाता है कि अंदर क्या हो रहा है। उसी तरह ये भी है, अगर आपको कैंडल स्टिक पैटर्न समझ में नहीं आ रहा है तो आप उसको सिंपल लाइन चार्ट में कन्वर्ट कर लीजिए, आपको चीज़ें एकदम क्रिस्टल क्लियर हो जाएंगी। अब देखिए, अब यहाँ जरा समझिए कि up trend, down trend, sideways अगर आपको नहीं पता तो मैं बता देता हूँ क्या होता है। अप ट्रेंड होता है दोस्तों जब हायर हाइज ऊपर जाता है, नीचे आता है, हायर लोज बनाता है, फिर हायर हाइज बनाता है, higher lows, higher highs, higher lows. आप सिंपल देख सकते हैं कि यहाँ पर Nifty बनाता चला जा रहा है, इसका मतलब ये अप ट्रेंड में है, ठीक है।
वैसे ही सेम Bank Nifty भी इसको फॉलो कर रहा है, up trend higher highs higher lows higher highs higher lows बना रहा है, ठीक है, आपको दिख रहा है, ठीक है। अब इसका मतलब Bank Nifty अप ट्रेंड में, Nifty अप ट्रेंड में था, Bank Nifty अप ट्रेंड में था, मतलब अप ट्रेंड कंफर्म था। अब लेकिन 20 जून के बाद Nifty गिरना शुरू हुआ है, ठीक है, और यहाँ पर Bank Nifty 7 जून के बाद गिरना शुरू हुआ है, क्योंकि यहाँ पे नीचे गिरा एक बार फिर ऊपर गया, ठीक है, यहाँ से गिरना शुरू हुआ है, ठीक है, और अभी ये फॉल में ही है। अब जरा एक बार ट्रेंड लाइन डाल के देख लेते हैं कि क्या हमारी जो Nifty किसी ट्रेंड लाइन को फॉलो कर रहा था जो ब्रेक हो गई, या Bank Nifty किसी ट्रेंड लाइन को फॉलो कर रहा था जो ब्रेक हो गई। तो देखिए दोस्तों, अगर आप इसको कैंडल स्टिक में ट्रेंड लाइन ड्रॉ करेंगे तो कई लोगों को समझ में नहीं आता, कई लोग विक से जोड़ते हैं, कई लोग क्लोजिंग प्राइस से जोड़ते हैं। तो जो लाइन चार्ट होता है दोस्तों वो क्लोजिंग प्राइस को लेता है। क्या लेता है? सिर्फ क्लोजिंग प्राइस को, क्योंकि स्टॉक मार्केट में क्लोजिंग प्राइस सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है, इसलिए लाइन चार्ट जो बनता है वो सारे क्लोजिंग प्राइस को जोड़ जोड़ के ही बनता है, ठीक है। अब यहाँ पर हम कोशिश करते हैं एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करने की, देखें कि Nifty किसी ट्रेंड लाइन को फॉलो कर रहा था कि नहीं। तो देखिए ट्रेंड लाइन हम बनाएंगे, उठा लेंगे और यहाँ से देखिए लोअर, इसके जो लो है ना उनको टच करना है हमें, ठीक है। तो जो लो है, मैक्सिमम लो हम कितने टच कर सकते हैं वो हमें देखना है, बस वही हमारी ट्रेंड लाइन हो जाती है। देखिए इसको यहाँ हल्का सा पीछे कर देंगे तो मैक्सिमम पॉइंट इस ट्रेंड लाइन में टच हो रहे हैं दोस्त। तो इस ट्रेंड लाइन को Nifty फॉलो कर रहा था और देखिए हायर लोज हायर लोज बनाता चला जा रहा था, लेकिन फिर यहाँ पर आके ट्रेंड लाइन ब्रेक हुई और Nifty नीचे आ गया, ठीक है। क्लियर हो गया आपको, ट्रेंड लाइन ब्रेक हुई है। अब इसके ऊपर जहां अप ट्रेंड था वो ट्रेंड लाइन ब्रेक हुई, Nifty नीचे आ गया, ठीक है। अब सेम हम देखते हैं कि Bank Nifty में भी ऐसे कुछ हुआ है क्या।
Bank Nifty में भी ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर लेंगे। देखिए ट्रेंड लाइन यहाँ से उठाएंगे और देखिए मैक्सिमम पॉइंट टच करना चाहिए दोस्तों, मैक्सिमम पॉइंट टच करेंगे वो ट्रेंड लाइन एकदम परफेक्ट होती है। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि हम ये यहाँ से देखिए आप, ये तीन पॉइंट हमें मिल गए हैं, ओके, ये तीन पॉइंट हमें मिल गए हैं। तो this is the trend line which Bank Nifty was following. अब देखिए जरा इसके ऊपर ही चल रहा था, अप ट्रेंड में था, higher lows higher lows higher lows, ठीक है। यहाँ क्या हुआ 31 मई वाले दिन कि जब ये ट्रेंड लाइन ब्रेक हुई तो ये जो हाई इसने बनाया वो प्रीवियस हाई को तोड़ नहीं पाया और ये फिर नीचे ही आ गया, मतलब फिर यहाँ से डाउन ट्रेंड स्टार्ट हो गया। मतलब ट्रेंड लाइन ब्रेक हुई, लाइन के नीचे ही रहा और फिर डाउन ट्रेंड शुरू हो गया। सेम हाल Nifty का भी हुआ था, ठीक है ना। तो दोस्तों यहाँ से साफ आप पता लगा सकते हैं कि जब ट्रेंड लाइन ब्रेक होती है अप ट्रेंड में तो डाउन ट्रेंड शुरू हो जाता है, ठीक है। अब मुझे थोड़ा सा डाउट Bank Nifty में लग रहा है क्योंकि ये देखिए जब नीचे इसने लोअर लोज बनाया, उसके बाद लोअर हाइज बनाया और फिर as a down trend lower lows इसके नीचे बनना चाहिए था। मतलब अगर ये तैंतालीस चार सौ चौंसठ के नीचे बनाता लो तो समझ में आता कि हाँ Bank Nifty डाउन ट्रेंड में आ गया, लेकिन ये ऊपर ही से इसने फिर एक लोअर हाई लगाया है।
तो ये अभी थोड़ा मुझे डाउट दे रहा है यहाँ पर कि ये साइडवेज की तरफ इशारा कर रहा है, लेकिन Nifty 50 अपना डाउन ट्रेंड पकड़े हुए है और मंडे पूरी संभावना मुझे नजर आ रही है कि ये लोअर लो जो इसने बनाया, लोअर हाइज बनाएगा, एक बार ऊपर जाएगा। और Bank Nifty से भी उम्मीद करता हूँ कि ये भी ऊपर जाएगा अगर ये Nifty को फॉलो करता है, क्योंकि डाउन ट्रेंड में दोनों जब तक एक दूसरे को फॉलो नहीं करेंगे तब तक डाउन ट्रेंड पक्के से नहीं माना जाएगा। अगर Bank Nifty साइडवेज जा रहा है और Nifty नीचे आ रहा है तो ट्रेंड कभी भी बदल सकता है, क्योंकि दोनों एक साथ नहीं चल रहे हैं, इसका मतलब ट्रेंड कंफर्म नहीं है दोस्तों। ठीक है, ये बात बहुत आसान सी थी, मैंने बता दी। अगर आप इसको कैंडल स्टिक में भी देखेंगे तो आपको ट्रेंड लाइन दिख जाएगी। देखिए यहाँ पर इसको भी कैंडल स्टिक में पकड़ेंगे तो ट्रेंड लाइन क्या होगी, ये लोअर प्राइस लेगा, विक नहीं लेगा, हमेशा लोअर पकड़ेगा क्योंकि क्लोजिंग प्राइस को पकड़ेगा। ठीक है, यहाँ पे भी क्लोजिंग प्राइस को ही पकड़ रहा है। ठीक है, तो लाइन जो चार्ट होती है वो क्लोजिंग प्राइस को पकड़ती है। ठीक है ना, तो आप इस तरीके से ईजी वे में आप ट्रेंड लाइन ड्रॉ करके पता लगा सकते हैं कहाँ से ट्रेंड लाइन ब्रेक हुई है और कहाँ से आपका जो ट्रेंड था वो चेंज हो गया है। ठीक है, hope you understand this. Support और रेजिस्टेंस थोड़ा समझ लेते हैं दोस्तों। सपोर्ट और रेजिस्टेंस पता करना बहुत आसान है, ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है। लाइन चार्ट पर आप बहुत आसानी से ड्रॉ कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, जहाँ से प्राइस गिरता है वो हो जाता है क्या, रेजिस्टेंस, और जहाँ से प्राइस उठता है वो होता है सपोर्ट। अब देखिए जब ये डाउन ट्रेंड में है तो इसके ऊपर वाले जो पहले सपोर्ट थे अब वो रेजिस्टेंस का काम करेंगे। ठीक है, तो अभी देख लीजिए इमीडिएटली रेजिस्टेंस क्या है, ये अठारह छः सौ बानवे। ओके, उसके बाद फिर क्या बचेगा, ये अठारह सात सौ सत्तावन, और मेजर जो रेजिस्टेंस है वो अठारह आठ सौ चौवन के आसपास है। Because अब अगर Nifty को अप ट्रेंड में जाना है तो इसको ब्रेक करना ही करना पड़ेगा, राइट। अब सपोर्ट क्या हो जाएंगे, जो पहले रेजिस्टेंस है, तो देख लीजिए ये वाला सपोर्ट तोड़ चुका है Nifty, ये वाला सपोर्ट तोड़ चुका है, तो अब डाउन ट्रेंड में है। तो ये जो नेक्स्ट इसका जो रेजिस्टेंस था अब वो सपोर्ट का काम करेगा। तो यहाँ पर अठारह पाँच सौ पैंसठ तक Nifty सेफ है, इसके नीचे आएगा तो फिर और नीचे आने की संभावना है जो कि अठारह चार सौ नब्बे। ठीक है, तो ये इसके सपोर्ट का काम करेंगे। अब Bank Nifty में आ जाते हैं। Bank Nifty देखिए कहाँ से गिरना शुरू हुआ, यहाँ से, तो जहाँ से गिरा है अब वो क्या हो जाएगा इसका रेजिस्टेंस। ठीक है ना, तो अब ये यहाँ आ गया, तो यहाँ पर इसने सपोर्ट लिया था 43 445 पे सपोर्ट लेकर फिर ये ऊपर गया, फिर ये नीचे आया, फिर ऊपर गया, फिर नीचे आया, तो इस लाइन पर फिर से इसने सपोर्ट लिया है, तो ये 43 653 सपोर्ट जो उनका काम कर रहा है। ठीक है, इसके नीचे इसका सपोर्ट फिर से 43 426 है, उसके बाद ये सपोर्ट यहाँ पर आ जाएगा 43 209 पर, और उसके बाद आएगा ये जो मेजर सपोर्ट है 42 680। ठीक है, तो हम उम्मीद नहीं करते कि इतने नीचे आए। ओके, और रेजिस्टेंस क्या होगा, आप अगर इसको अप ट्रेंड में जाना है तो इसको इस, ये हाई 44 437 के आसपास इसको तोड़ना ही पड़ेगा। ठीक है ना, तो उसके पहले क्या क्या तोड़ना पड़ेगा, उसके पहले इस वाले जो मैंने रेड से बनाया हुआ है ये सब रेजिस्टेंस है और ग्रीन है सपोर्ट। तो रेड से ये 43 851 को तोड़ना पड़ेगा, फिर इसको तोड़ना पड़ेगा 43 946, उसके बाद इसको तोड़ना पड़ेगा 44 59, फिर तोड़ना पड़ेगा 44 248 और फाइनली ब्रेक करना पड़ेगा 44 418।
तो जितनी ये पीक हैं ये सब इसके अब रेजिस्टेंस का काम करेंगे, ठीक है। तो ये बहुत आसान तरीके से मैंने आपको सपोर्ट और रेजिस्टेंस बता दिया है। आप इसकी और प्रैक्टिस करेंगे, कैंडल स्टिक पे भी प्रैक्टिस करेंगे, लाइन चार्ट दोनों प्रैक्टिस करेंगे, तो आप इजी से सपोर्ट और रेजिस्टेंस निकालना सीख जाएंगे, ठीक है।
तो उम्मीद करता हूं कि आज का वीडियो आपको समझ में आया होगा। धीरे धीरे टेक्निकल एनालिसिस करना खुद से सीखिए, मुझसे जुड़ जाइए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इंस्टाग्राम पेज को फॉलो कर लीजिए। आपके लिए बहुत अच्छे अच्छे वीडियो लेकर आऊँगा, रियल stock market education आपको दूंगा, ठीक है। Thank you very much, thanks for your time.